नमस्कार दोस्तों, Tech Scan के एक बिल्कुल नए फ्रेश और एक्साइटिंग एपिसोड में आपका बहुत बहुत स्वागत है। इस वीडियो के टाइटल और थंबनेल पर आपने बिल्कुल सही पढ़ा, BSNL कंपनी का खेल खत्म होने वाला है। गवर्नमेंट की तरफ से दो टाइम रिवाइवल पैकेज, एक बार 69,000 करोड़ रुपए और एक बार 1,64,000 करोड़ रुपए, कितना वैल्यू क्रिएट करेंगे BSNL के लिए ये पता नहीं, लेकिन जिस तरीके से BSNL अभी आगे बढ़ रहा है इसे देखते हुए BSNL का कंडीशन काफ़ी ज़्यादा ख़राब होने वाला है। और अगर किसी भी टाइम गवर्नमेंट का हाथ BSNL के ऊपर से उठ जाते हैं तो BSNL उस टाइम एकदम कोलैप्स कर जाएंगे। इसके बारे में पूरा डिटेल्स इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा BSNL के अंदर हो क्या रहा है, मतलब प्रॉब्लम क्या कुछ है जिसकी वजह से अभी तक 4G service नहीं आ पा रहा है। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, आशा करते हैं वीडियो जो आपको काफ़ी पसंद आने वाला है। दोस्तों सबसे पहले हमारे टेलीकॉम मिनिस्टर की अगर मैं बात करता हूं तो वो काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड है bsnl 4G launch के ऊपर। पहले से ही वो मेनली BSNL के एम्प्लॉयज़ को ये वार्न करते हुए आ रहा है कि वो जो सरकारी नौकरी का जो एटीट्यूड है उसे यहाँ पर छोड़े, क्योंकि उनको भी पता है BSNL का आज का जो कंडीशन है वो बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। मतलब गवर्नमेंट चेंज होता रहा सेंट्रल के अंदर और गवर्नमेंट काफ़ी ज़्यादा स्कैम BSNL के साथ यहाँ पर हुआ है, जिस कारण से आज BSNL का कंडीशन कुछ ऐसा है। हालांकि इस गवर्नमेंट ने BSNL को काफ़ी ज़्यादा पुश किया है, काफ़ी ज़्यादा पैसे दिया है ताकि वो रिवाइव कर पाए, लेकिन कुछ लिमिटेशन भी यहाँ पर दे दिया जिसकी वजह से आज BSNL का कंडीशन और भी ज़्यादा क्रिटिकल होने वाला है। सबसे पहले बात कर लेते हैं कि BSNL कंपनी के अंदर 4G service कब आएंगे। देखिए अश्विनी वैष्णव जो टेलीकॉम मिनिस्टर है वो 2022 के शुरुआत पर, मतलब पिछले साल के शुरुआत पर ही कहते कि 15 अगस्त BSNL अपने ऑफिशियल 4G services को लॉन्च कर देंगे। हम आशा करते कि भाई हाँ सच में हो जाएंगे bsnl 4G launch, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। bsnl 4G launch 15 अगस्त को नहीं हुआ। उसके बाद हमारे टेलीकॉम मिनिस्टर ने फिर से कहा कि फर्स्ट वीक ऑफ जनवरी 2023 के अंदर bsnl 4G launch हो जाए। आज थर्ड वीक हो चुका है लेकिन bsnl 4G launch नहीं है। ऑफिशियली BSNL की तरफ से बताया गया है कि BSNL कंपनी जो अपने 4G launch है वो मिली सेकेंड हाफ ऑफ 2023 करेंगे। अभी जब सेकेंड हाफ जाएंगे तब डेफिनेटली हमें पता है कि वो 2024 के अंदर शिफ्ट कर देंगे। मतलब ये हो क्या रहा है BSNL कंपनी के साथ, मतलब गवर्नमेंट पैसे दे रहा है, हम अब जैसे जो टैक्स पेयर है उनका पैसा है BSNL को मिल रहा है, वो बेझिझक यूज़ कर रहा है, लेकिन प्रॉपर काम कुछ नहीं हो रहा है। गवर्नमेंट का जो कॉन्सेप्ट यहाँ पर BSNL के साथ लगा है वो काफ़ी बढ़िया कॉन्सेप्ट है कि पूरे तरीके से इंडिजीनियस वे से BSNL अपने 4G services को लॉन्च करे। मतलब जो सॉफ्टवेयर होगा, जो हार्डवेयर होगा, जो इक्विपमेंट्स होगा, जो टेक्नीशियन यहाँ पर काम करेंगे वो 100% Bharat से होंगे। तो ये जो कॉन्सेप्ट है ये one of the best concept मैं मान सकता हूँ, लेकिन प्रॉपर इंफ्रास्ट्रक्चर कहाँ है? BSNL ऑलरेडी 7 साल पीछे। इसके ऊपर BSNL को बताया जा रहा है कि वो अगर अपने 4G और 5G services को लॉन्च करे वो प्रॉपरली इंडिजीनियस वे से लॉन्च करना पड़ेगा। काफ़ी ज़्यादा अच्छा कॉन्सेप्ट है, लेकिन प्रॉपर इंफ्रास्ट्रक्चर ना होने के कारण से जो इक्विपमेंट सप्लायर है, for example TCS, Tata Consultancy Services, Tejas Network, ITI, C dot, ये सारे कंपनी BSNL को इक्विपमेंट्स प्रोवाइड नहीं कर पा रहे। Bharat एक बहुत ही बड़ा देश है और इस बहुत ही बड़े देश के अंदर एक पर्टिकुलर टेलीकॉम कंपनी पूरे तरीके से इंफ्रास्ट्रक्चर बना रहा है, मतलब कितना ज़्यादा रिसोर्सेज की ज़रूरत है आप एक बार सोच सकते हैं।
मतलब बहुत ज़्यादा रिसोर्सेज की ज़रूरत है BSNL को, जो ये सारे कंपनी जिनके पास प्रॉपर इंफ्रास्ट्रक्चर अभी तक नहीं है, हालांकि वो धीरे धीरे डेवलप कर रहे हैं और इमीडिएट बेसिस पर ऐसा पॉसिबल नहीं हो पाएंगे। हालांकि टीसीएस कंपनी मतलब टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज कंपनी को जो डेडलाइन दिया गया था वो डेडलाइन के बाद भी काम कर रही। तो ये जो मतलब कॉन्सेप्ट है BSNL के साथ, ये बिल्कुल भी सही चीज़ नहीं हो रहा है कि हाँ भाई टाटा को छोड़कर कोई दूसरा कंपनी BSNL के लिए 4G service launch नहीं कर सकता और इसी कारण से हम जितना चाहे टाइम ले ले। तो ये जो पर्टिकुलर मेंटेलिटी है ये मेनली हम टीसीएस के पास से बिल्कुल भी एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे। वो अगर कोई डेडलाइन यहाँ पर देते हैं, फॉर एग्जाम्पल अगर BSNL कहते हैं कि हम JANUARY 2023 के अंदर 4G service launch करेंगे तो उन्हें ये करना पड़ेगा। तो पहले ही वो डिसाइड कर लेते हैं, मतलब जो भी इक्विपमेंट सप्लायर या जो भी इक्विपमेंट प्रोवाइडर है उनके साथ पहले ही ये डिस्कस कर लेते हैं कि भाई हम इस टाइम के अंदर अपना इक्विपमेंट सप्लाई करेंगे, थोड़ा टेस्टिंग करने में टाइम लेंगे। तो पर्टिकुलरली एक डेट यहाँ पर बता देना चाहिए था, क्योंकि बहुत सारे ग्राहक जो है वो इंतज़ार कर रहे हैं bsnl 4G का। आज के डेट के अंदर कौन ऐसे बंदा है जो मेरे 2G और 3G का यूज़ कर रहा है? कोई नहीं है। फिर भी BSNL के साथ लोग जुड़ा हुआ है इस आशा में कि BSNL अपने 4G services को लॉन्च करे और नेक्स्ट ईयर 5G services को लॉन्च करे, क्योंकि अभी भी लोग BSNL को प्यार करते हैं। मैं जब भी BSNL का वीडियो बनाता हूँ लोग पूछते हैं, मुझे मेल करके भी यहाँ पर पूछते हैं कि भाई आप कुछ जानते हैं कि bsnl 4G हमारे लिए के अंदर कब लॉन्च होंगे। लोग इंतज़ार कर रहे हैं। प्राइवेट टेलीकॉम कंपनी काफ़ी बढ़िया बेनिफिट्स प्रोवाइड कर रहे हैं, लेकिन फिर भी लोग BSNL को चाहते हैं। तो ये जो BSNL के लिए प्यार है लोगों का, ये BSNL कंपनी को खुद सोचना पड़ेगा। गवर्नमेंट कंपनी होने के बावजूद BSNL इससे पहले जिस तरीके का काम कर रहा था वो काफ़ी ज़बरदस्त है, काफ़ी सस्ते में लोगों को डेटा प्रोवाइड कर रहा था, लेकिन क्वालिटी ऑफ सर्विस के अलावा BSNL को मेनली बहुत ज़्यादा प्रॉपर यहाँ पर होना पड़ेगा और जो कस्टमर्स है उनके फीलिंग्स के साथ इस तरीके से खिलवाड़ करना बिल्कुल भी सही चीज़ नहीं हो रहा है। अभी देखिए bsnl 4G launch अगर 2024 तक चले जाते हैं तो तब 4G का क्या सेंस रहेंगे आप बताओ। 2023 के अंदर पूरे Bharat 5G से कवर हो जाएंगे। प्राइवेट कंपनी काफ़ी ज़बरदस्त काम करे, ज़्यादा करके जियो और एयरटेल कंपनी जो है बहुत ही ज़बरदस्त काम कर रहा है और 2023 के अंदर पूरे Bharat 5G से कवर हो जाएंगे, लोग 5G use करना स्टार्ट भी कर देंगे। तो तब BSNL अगर 4G service को लॉन्च करे तो कौन ऐसा बंदा है कि भाई bsnl 4G के साथ जाएंगे? तब भी BSNL एक स्टेप पीछे रहेंगे बाकी प्राइवेट कंपनी से जो इतने दिनों तक होते हुए आ रहे हैं। जब बाकी कंपनी 4G service launch कर रहा था उस जगह के अंदर BSNL अपनी 3G service को चला रहा था। अभी बाकी कंपनी जब 5G service launch कर रहे हैं bsnl 4G launch करेंगे। अभी बाकी कंपनी जब 6G पर चले जाएंगे BSNL अपने 5G service को लॉन्च करेंगे। लेकिन तब तक क्या BSNL बच पाएंगे? आप खुद ये बताओ, अगर BSNL कंटिन्यूअसली हज़ारों करोड़ों रुपए लॉस करते हुए जाते हैं हर महीने, तो इस चीज़ को BSNL को सोचना चाहिए। लोग काफ़ी ज़्यादा मतलब आशा लेकर बैठे हैं BSNL के ऊपर, तो BSNL को भी उनके फीलिंग्स का प्रॉपर रिस्पेक्ट यहाँ पर करना होगा। अभी आप मुझे ये बताओ, अगर आप एक BSNL के ग्राहक हैं, क्या आप खुद ये इंतजार कर रहे हैं bsnl 4G launch के बारे में? डेफिनेटली आप comment सेक्शन में comment करके जरूर बताइए। अभी आपको क्या लगता है, क्या बच पाएंगे BSNL? comment कीजिए और आपका जो ऑनेस्ट ओपिनियन है वो हमें बताइए। तो ये सारा अपडेट्स हमारे पास निकल के आ रहा था, छोटा सा वीडियो बनाकर आपको बता दिया। अगर वीडियो पसंद आए, कुछ नई जानकारी मिला तो वीडियो को लाइक कीजिए, वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके पास में बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी मत भूलिए ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो डेली बेसिस देखने के लिए। Thanks for watching, bye and take care. आपसे फिर से मुलाकात होगी ऐसे कोई नया वीडियो के साथ, तब तक के लिए दोस्तों अपना ख्याल रखिएगा।